हेलो दोस्तों, अगर आपने एंड्रॉयड से iPhone में कोई भी मूवी को ट्रांसफ़र किया है तो आप उसको कैसे प्ले कर सकते हो वो मैं बताता हूँ, या फिर कोई भी फाइल है तो आप उसको कैसे प्ले कर सकते हो वो मैं बताता हूँ। आप कोई भी थर्ड पार्टी ऐप से उस वीडियो को शेयर करते हो, और मैं शेयर करो से किया था, जाके देख सकते हो फाइल में, और यहाँ पे जो भी फाइल आपने शेयर किया था, यहाँ पे आचार्य मैं मूवी शेयर किया था, यहाँ से ओपन कर लेना है। ऊपर एरो है, डाउनलोड का सिंबल दिया हुआ है, तो यहाँ पे आप जाना है। यहाँ पे जाने के बाद सेव टू फाइल कर लेना है। ये सेव टू फाइल हो गया। तो जहाँ पे भी सेव करना है, आई क्लाउड या फिर फाइल में सेव करना है तो आप वहाँ पे सेव कर सकते हो। आप वीएलसी में चले जाना और वीएलसी में ढेर सारा ऑप्शन देखने को मिलेगा, वीडियो, ऑडियो, प्लेलिस्ट, नेटवर्क। तो नेटवर्क में चले जाना। नेटवर्क में जाने के बाद यहाँ लोकल फाइल्स आएगा। लोकल फाइल्स में जहाँ पे भी आपने सेव किया था, मीन्स डाउनलोड या फिर फाइल्स या फिर आई क्लाउड, my iPhone share करो, तो जहाँ पे भी आपका फाइल है उसको क्लिक कर लेना है। जैसे कि अगर आपने एक्सट्रैक्ट नहीं किया है तो डायरेक्ट आपको शेयर करो में जाना है और यहाँ से आचार्य सर्च करना है। जैसे कि जो मूवी मेरा था आचार्य आ गया, तो यहाँ पे मैं, मैं डायरेक्ट प्ले कर पाऊंगा। अगर आप दूसरे फाइल में ट्रांसफर किए हो मीन्स फोन में, तो मैं दोनों जगह रखा हूँ, तो यहाँ पे भी आपको शो करेगा।
आप कोई भी वेबसाइट से कोई भी वीडियो या कोई भी मूवी को डाउनलोड करते हो और अगर आप डायरेक्ट आपके फोटोज में या फिर फाइल्स में शो नहीं हो रहा है, डायरेक्ट वीएलसी में जाके आप वहाँ पे फाइल का नाम सर्च कर सकते हो और वो फाइल आ जाएगा और डायरेक्ट आप प्ले कर सकते हो। इतना ईजी होता है वीडियो को प्ले करना, तो आप ऐसे करके कर सकते हो। ऐसे ही रेगुलर अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you for watching my video.